मध्य प्रदेश के समस्त अतिथि शिक्षक ध्यान दें। मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनाने में हम अतिथि शिक्षकों ने अहम भूमिका निभाई। सरकार ने पहली बार धोखा तब किया जब चुनाव जीतने के बाद में सरकार बनी और सरकार बनने के बाद में जब हम गए तो सरकार ने बजट का बहाना बना के हमें बोल दिया कि आपकी मांग आर्थिक है, आपकी मांग अभी पूरी नहीं हो सकती। हमने बर्दाश्त किया। फिर सरकार ने लोकसभा चुनाव में फायदा लेने के लिए 9 फरवरी 19 को एक कमेटी गठित कर दी। तीन महीने में कमेटी निराकरण करेगी। तीन महीने हो गए, कमेटी ने कोई निराकरण नहीं किया, हमने बर्दाश्त किया। फिर सरकार ने कहा व्यापम जैसी हत्यारी संस्था से हम कभी परीक्षा नहीं लेंगे और इसको बदलेंगे और कर्मचारी चयन आयोग करके परीक्षा लेंगे हम। और 2008 से लेकर के 17 तक जितनी परीक्षा है वो सारी फीस वापस बेरोजगारों को लौटाई जाएगी। सरकार ने ऐसा कुछ नहीं किया। वर्ग एक दो की परीक्षा ली व्यापम से, पीईबी के द्वारा ली, हमने बर्दाश्त किया। फिर सरकार पे विश्वास किया। 24 सितंबर को सीएम साहब ने बोला झाबुआ चुनाव के बाद हम कुछ करेंगे। चुनाव जीत गए, उसके बाद में कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा, ना हमें मिलने का टाइम दिया जा रहा, ना हमें बैठक का समय दिया जा रहा। हमने बर्दाश्त किया। फिर पीईबी के द्वारा प्राथमिक शिक्षक भर्ती फिर से निकाल दी गई। ये एक बार फिर हमारे साथ धोखा हुआ। हम बार बार बर्दाश्त करते जा रहे हैं और सरकार धीरे धीरे हमारे साथियों को बाहर करती जा रही है। इसलिए साथियों सभी तैयार हो जाओ, अब सरकार की बातों में हमें नहीं आना है। और जो साथी शाहजहानी पार्क में अभी टिके हुए हैं, लगातार सात आठ दिन से धरना दे रहे हैं, सत्याग्रह कर रहे हैं, उनका हमें सहयोग करना है, चाहे आर्थिक हो चाहे तन मन धन जैसे भी हो, सबसे सहयोग हमें करना है। और आसपास के जितने भी भोपाल के साथी है, समस्त साथी सत्याग्रह आंदोलन में पहुंचे ताकि 500 से 1000 की संख्या होनी चाहिए। लगभग 10, 15, 20 दिन तक अगर यह सत्याग्रह चला तो निश्चित रूप से हमें सफलता मिलेगी। कोई भी साथी ये सोच के हताश और निराश न हो कि आप कुछ नहीं हो सकता है। मैंने कई साथियों से बात की है, सब बहुत सारे साथी हताश और निराश हो चुके हैं। हमें निराश होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि कोई भी चीज असंभव नहीं है। और हमारे सामने तो बहुत सारे मार्ग अभी पड़े हुए हैं, क्योंकि मध्य प्रदेश में केवल यही पद नहीं थे। मध्य प्रदेश में 19 फरवरी 2019 जो अभी फरवरी गई, इसी में आरटीआई रिपोर्ट के अनुसार मध्य प्रदेश में एक लाख सैंतीस हजार नौ सौ चार पद खाली है। यदि मध्य प्रदेश की सरकार यह भर्ती भी करती है, फिर भी अतिथि शिक्षकों का विभागीय परीक्षा लेकर के निराकरण हो सकता है, हमें भी नियमित रोजगार मिल सकता है। परंतु जरूरत है हमें लड़ने की, हमें हताश और निराश होने की जरूरत नहीं है। समस्त अतिथि शिक्षक जो शाहजहानी पार्क में धरना प्रदर्शन चल रहा है उसमें सहयोग करें। दो चार दिन पांच दिन और चलाएंगे हम ऐसे, उसके बाद समस्त मध्य प्रदेश के अतिथि शिक्षक एक साथ शाहजहानी पार्क में पहुंचेंगे। हम दो से चार दिन इंतजार करेंगे सरकार का, उसके बाद कोई इंतजार हम नहीं करेंगे। उसके बाद बैठकर रणनीति बनाकर जो समस्त अतिथि शिक्षकों की राय होगी उसके अनुसार हम कार्य करेंगे और निश्चित विजय हम प्राप्त करेंगे। साथियों, पीछे न हटे और हताश और निराश कोई भी साथी न हो। साथ में जो साथी डटे हुए हैं उनके लिए आर्थिक सहयोग करें, जितना बन सके उतना सहयोग आप उनको करें। धन्यवाद। जय हिंद।